सनातन की असली सिपाही निकली pawan kalyan की पार्टी। साउथ की धरती पर राजनीति में पैदा हो गया दूसरा योगी। मंदिरों में गैर हिंदुओं को नौकरी नहीं, हर मंदिर को 10 लाख, पुजारियों को पेंशन के साथ हर महीने 15,000, वेद विद्या प्राप्त करने वाले छात्रों को मिलेगा 3,000 रुपए प्रति महीने। pawan kalyan की पार्टी ने विपक्ष के सपनों पर फेरा पानी, साउथ की हिंदुओं को दे दी सबसे बड़ी सौगात। जी, आंध्र प्रदेश सरकार ने कहा है कि राज्य के मंदिरों में केवल हिंदुओं को ही काम पर रखा जाएगा। उन्होंने मंदिरों के पुजारियों के वेतन में 50% की वृद्धि की भी घोषणा की है। इसके साथ ही नाई ब्राह्मणों यानी कि मंदिरों में काम करने वाले नाई के लिए न्यूनतम मासिक वेतन 25,000 रुपए कर दिया है। वेद विद्या प्राप्त करने वाले बेरोजगार युवाओं को भी 3,000 रुपए मासिक भत्ता दिया जाएगा। मुख्यमंत्री Chandrababu naidu और उप मुख्यमंत्री pawan kalyan ने राज्य भर के अलग-अलग मंदिरों में काम कर रहे 1683 पुजारियों का वेतन 10,000 रुपए से बढ़ाकर 15,000 रुपए महीना करने की घोषणा की है। इसके अलावा राज्य सरकार ने धूप दीप नैवेद्यम योजना के तहत छोटे मंदिरों को दी जाने वाली वित्तीय सहायता को 5,000 रुपए से बढ़ाकर 10,000 रुपए प्रति महीना करने का फैसला किया है। बैठक के दौरान यह निर्णय लिया गया कि मंदिर ट्रस्ट में 2 और बोर्ड सदस्य जोड़े जाएंगे। बता दें, 20 करोड़ रुपए या उससे ज्यादा राजस्व वाले मंदिरों के ट्रस्ट बोर्ड में 15 सदस्य होते हैं। अब यह संख्या बढ़ाकर 17 की जाएगी। इसके अलावा यह भी साफ किया गया है कि ट्रस्ट बोर्ड में एक ब्राह्मण और एक नाई ब्राह्मण सदस्य होंगे। एनडीए ने चुनाव से पहले ये वादा किया था, जो कि पूरा करके भी दिखाया है। बैठक के दौरान कहा गया, हिंदू मंदिरों में गैर हिंदुओं को कोई नौकरी नहीं दी जानी चाहिए। आंध्र प्रदेश में 1110 मंदिरों के लिए ट्रस्टी नियुक्त किए जा रहे हैं। यह भी घोषणा की गई कि वर्तमान में अवैध रूप से कब्जा की गई 87,000 एकड़ मंदिर भूमि को कानूनी माध्यम से फिर से प्राप्त किया जाएगा। सीएम ने यह भी कहा कि राज्य में जबरन धर्मांतरण नहीं होना चाहिए। यानी कि अब आंध्र प्रदेश भी पूरी तरीके से उत्तर प्रदेश की राह पर चल पड़ा है, जहां पर सीएम yogi adityanath इसी तरीके की नीति के साथ आगे बढ़ रहे हैं। इसके अलावा एक और घोषणा ये की गई कि श्रावणी ट्रस्ट के तहत हर मंदिर को 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। अगर जरूरत पड़ी तो उन कार्यों की समीक्षा पूरी होने के बाद और ज्यादा धनराशि प्रदान की जाएगी। अधिकारियों से कहा गया कि वो उन मंदिरों के लिए प्रस्ताव भेजें जहां 10 लाख रुपए से ज्यादा की आवश्यकता है। हिंदू धार्मिक बंदोबस्ती विभाग के अधिकारियों के साथ मंगलवार को बैठक के दौरान सीएम नायडू ने राज्य के हर मंदिर में आध्यात्मिकता को बढ़ावा देने पर जोर दिया। उन्होंने निर्देश दिया कि मंदिरों और उनके आसपास के इलाकों को पूरी तरह से साफ सुथरा रखा जाना चाहिए ताकि वहां आध्यात्मिक माहौल बना रहे। यानी कि आंध्र प्रदेश के सीएम और साथ ही साथ डिप्टी सीएम यानी कि pawan kalyan के लिए सबसे ऊपर सनातन है और सनातन की सेवा करना ही उनका परम कर्तव्य है। सीएम ने पर्यटन विभाग, हिंदू धर्मार्थ विभाग और वन विभाग के अधिकारियों की एक समिति के गठन की भी घोषणा की। यह समिति मंदिरों, विशेष रूप से वन क्षेत्रों में स्थित मंदिरों के विकास की देखरेख करेगी। समिति इन स्थलों की प्राकृतिक सुंदरता और आध्यात्मिक महत्व को संरक्षित रखते हुए इसे ज्यादा से ज्यादा पर्यटकों के लिए सुलभ बनाएगी। ऐसे में आप बताइए, आंध्र प्रदेश सरकार के इस फैसले पर आपकी क्या राय है? और साउथ के योगी यानी कि pawan kalyan जिस तरीके से प्रदेश के कल्याण की सोच रहे हैं, उसको आप किस नजरिए से देखते हैं? जो भी आपकी राय हो कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।